इंडियन रेलवे ने तहसील मार्ग के पास रुई की मंडी रेलवे पुल के नीचे वाहनों के आवागमन को 40 दिनों से अधिक समय से बंद कर रखा है। पुल के नीचे आवागमन बाधित होने से राहगीरों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
रेलवे ने तहसील मार्ग के पास रुई की मंडी रेलवे पुल के नीचे वाहनों के आवागमन को 40 दिनों से अधिक समय से बंद कर रखा है। पुल के नीचे आवागमन बाधित होने से राहगीरों को खासा परेशानियों का सामना करना पड़ा है। क्षेत्रीय पार्षद उमेश पेरवानी ने कहा कि रेलवे विभाग ने 17 जनवरी इस कार्य को समाप्त करने की गाइडलाइन जारी की थी। स्थिति के बीत जाने के बाद भी यह कार्य कछुआ गति से चल रहा है। ऐसे चलते लोगों को कुछ किलोमीटर का रास्ता कई किलोमीटर चक्कर काटकर पूरा करना पड़ रहा है।
हर क्षेत्र के पुल को रिपेयरिंग करी जाती है। उसकी टाइम पीरियड दिया जाता है, परंतु शासन द्वारा जो टाइम दिया गया उसके अनुसार ये सीमा पार कर चुका है और जनता को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और या तो नियम के अनुसार काम को पूरी तरह से समय के अनुसार किया जाए, अगर नहीं किया जाता है तो या तो दिन बढ़ा के टाइम दिया जाए, जिससे कि जनता को समस्या का सामना नहीं करना पड़े।
शाहगंज बाजार से व्यवसाय करने वाले एक व्यापारी ने बताया कि यह मार्ग जिला मुख्यालय से फतेहपुर सीकरी को आपस में जोड़ता है। इसके बावजूद इस पुल के नीचे वाहनों का आवागमन बाधित बना हुआ है। इससे शाहगंज बाजार में आने वाले ग्राहकों को भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
तहसील चौराहे से लेकर शाहगंज चौराहे तक जाने के लिए जो रेलवे का पुल बंद कर दिया गया है, उसके नीचे का आवागमन बंद कर दिया गया है। आम जनता को इतनी तकलीफ होती है कि उनको चार चार किलोमीटर चक्कर काट करके जाना पड़ता है। और सत्रह तारीख तक की अलाउ किया था, आज इक्कीस तारीख हो गई, लेकिन अभी तक रास्ता नहीं खुला है। इसलिए कृपया हमारा आप लोगों से प्रार्थना है कि इसको शीघ्र से शीघ्र रास्ते को सुचारू रूप से चालू करवाया जाए।
क्षेत्रीय लोग रेलवे अधिकारियों से कई दफा इस पुल के जीर्णोद्धार के कार्य को जल्द पूरा कराने की मांग शिकायती पत्र के माध्यम से कर चुके हैं, लेकिन रेलवे अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं दे रहे। सी न्यूज के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।